हलो फ्रेंड्स वेलकम तू माई चानल आज हम इस वीडियो में मल्टिपल कलर्ड क्रूशे एरिंग स्टाड बनाएंगे इसके लिए हमें चाहिए फाइव डिफरेंट कलर्स का धागा 1.25 mm क्रूशे हुग एक स्टाड एक ब्लू स्टोन ग्लू और सीजे चलिए हमारी यह रिंग स्टाड करेंगे पहले हमें एक मेजिक रिंग बनाएंगे इसमें दो चेन बनाना है और एक डबल क्रूशे दो दबल क्रूशे तीन चार पांच छे साथ आठ नों दस गेरा और इस दो चेन में जो दो चेन बनाए थे हम उसको भी एक डबल क्रूशे कंसिटेर करेंगे इसमें हम एक स्लिप स्टीच बनाएंगे यह देखिए हमें एक छोटा सा सर्कल मिल गया अब यह धागा को काट करेंगे और टाइट करेंगे अब हमें इसी ही तरह हमें और चार सेकल्स बनान लेना है यहां में फोर सेकल्स बना ली अब हमें ग्लू लेना है एक सर्कल्स लेके थोरा सा ग्लू डालके इस धागे को सिक्यूर कर देना है फिर इसी सेकल्स को थोरा सा सेप देना है सुखने दीजी फिर और एक सर्कल्स लेना है वैसे ही हमें सभी इस चारों सर्कल्स को ग्लू लगाके सभी की धागे सिक्यूर कर लेना है सिर्फ वाइट सर्कल्स को छोड़के सभी सर्कल्स को ग्लू लगाके इस सभी धागे को सेप कर लेना है ए देखिए फ्रेंज ए बहुत ही इजी एरिंग है सिर्फ हमें एक ही राउंड बनाना है वो भी 12 डाबल कुरूशे सबी एक्स्ट्रा थ्रेड काट करके अब वाइट सेर्कल में ग्लू लागा के इसके मिडिल में इस्टड को इंसर्ट करना है और इसको सूखने के लिए रखेंगे अब सबी पाट को एटेज करेंगे यहाँ पे सूई और धागे के साथ स्टीच करूँगे एक के बाद एक वाइट सेर्कल के ऊपर रखकर स्टीच करेंगे और इसको एक एक पैटल को सिक्यूर करेंगे अब रेट सेर्कल को लेके और इसको ओरेंज सेर्कल के ऊपर रखके स्टीच करना है ध्यान रखे हमेशा भी सेर्कल को साथ में ऑवरलाब करना है और इसको स्टीच भी करना है जस्ट लाइक फ्लावर एसे हमें सबी पैटल्स को एक के बाद एक स्टीच कर लेना है और आप लाश्ट वाला ग्रीन सेर्कल को लेके ए एलो एंड ओरेंज के बीच में रखके स्टीच करना है देखें ए फ्लावर बहुत ही खूब सुरत दिखाई दे रहा है ए बहुत ही सिम्पूल फ्लावर है ए देखें हमार फ्लावर बन गया अब थोड़ असा ग्लू लेके हम सभी पैटल्स को स्प्रेट करेंगे और उसके बाद थोड़ असा इसको सेप देंगे जस्ट लैक फ्लावर यदि आप स्टीच करेंगे तो फिर ए शेप देने के लिए बहुत ही आसान होगा और फिर ओ थोड़ असा ग्लू इस फ्लावर के बीच में देखें ए वाला ब्लू स्टोन को यहां पर रख देजिए ए देखें हमारा स्ट तैयार हो गया आपको यह स्ट बहुत ही अच्छा लगा अगर आपको यह स्ट आच्छा लगा तो प्लीज मेरे चनल को सब्सक्राइब कीजिए और मेरे वीडियो को लाइक कीजिए और आपके ओपिनियंस कमेंस के तरू मुझे बता सकते हैं थेंक यू फोर वाचिंग फेर मिलेंगे नेक्स्ट नहीं वीडियो में तब तक बाई